गिमी या कहें गिमिक पाली यानि पुरानी भासा में जो गर्मी का नाम है वो है गिमी और अगर गर्मी है तो उसको बोलते हैं गिमिक तो जो गिमिक का समापन है यानि जो गिमिक की जो फसल आने वाली है गर्मियों की जो फसल है उसका समापन समारो होना है सारी फसल जो गर्मियों की थी वो लगबग आ चुकी है वो घर में आ चुकी है खास दोर से जो धान है वो आ चुका है तो धन का बरसा हो रही है यानि की धन बरस राय पानी की तरह और लाखों की तादात में धान आया है तो लाखों को पाली के अंदर लख बोलते हैं या लखी बोलते हैं लखी का मतलब है लखी लखी बाद में आधा के और खे को मिला के छे बना यानि लखी को लक्षमी बोलते हैं और धान का धन बना और वरसा क वरस बरा यानि कि धन लक्षमी वरसा धान लख्षी बरस करके बोला जाता है ये जो सब्दों का हेर फेर है अगर आप पाली में जाएंगे प्राकरतिक भासा में जाएंगे तो आपको बहुत सीधा सीधा इस पस्ट समझ में आ जाएगा जो खेत सब्द है वो बेसिकली बाद में जाके छेत्र बना और जो खेतिय थे वो बाद में जाके छेत्र ये बने क्योंकि आधा के और खे छे में बदल गया जो अक्षत सब्द है वो अक्षय बन गया, अक्षत बन गया, ये सब्दों में जब आप देखेंगे तो पाली में बहुत कम सब्द होते हैं, सब्द जो दो सब्दों से मिलके बने होते हैं, वो बहुत कम मात्रा में या नाम मात्र का कोई सब्द उसके अंदर आता है, दिपा तो उसको बोलेंगे दीपावली ये दीपावली जो सब्द है ये बाद में जाके बना क्योंकि ये गिमिक समापन समारों जो था यानि कि जो गिमिक की फसल है उसके समापन समारों को बाद में दीपावली में या दिवाली में कनवर्ट हो गया वो अपने आप धी धीरे समय के क्योंकि किर्सी प्रधान जो मानता थी वो धीरे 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 व्यापारी प्रधान मानता में बिजनिस प्रधान मानता में या जो ट्रेड प्रधान मानता है उसमें बदलती चली गई और किर्सी प्रधान मानता बहुत पीछे कहीं छूट गई आज की डेट में व्यापार ज् तो फोटो में देखा होगा कि कोई इसतरी अगर कलस में बहुत ज्यादा कोई golden चीज़ करती है तो वो golden धान को बोलते हैं क्योंकि इसको कनक भी बोला जाता है यानि कि गोल जैसा इसका रंग होता है तो तो सारा का सारा जो फैस्टिवल है वो धान से सम्मंदित है धान की फजल से सबमंदित है गौतम बुद्ध कपिल वस्तो आ रहे हैं राजगीर से वो चल पड़े हैं जब वहां पॉँचे हैं तो पॉँचने के बाद में वहां उन्हें प्रकास फलाया यानि प्रकास फलाया धम का प्रकास फलाया जैसे कहावत आपने सुनी होगी दीप से दीप जलाते चलो वैसे ही वो प्रकास से प्रकास को फैलाते हुए जा रहे हैं धम की ये खास बात है कि धम जो व्यक्ति जो परिवार सीख लेता है वो आगे भी इसको फैलाना सुरू कर देता है क्योंकि ये सेहत के लिए और व्यक्ति के लिए परिवार के लिए देश के लिए बहुत ही अच्छी चीज है इससे बहुत सारी चीजे सुधर जाती है और बन जाती है गौतमबुद जब अपने घर जा रहे हैं भिक्कुचंग साथ है तो वहाँ पे एक बहार एक वन है जो वट ब्रक्ष का यानि वट रुक का वन है जिसको संसकाइद भासा में निग्रोधाम बोलते हैं यानि निग्रोध जो ब्रक्ष का नाम है वो वट ब्रक्ष या बढ़ ब्रक्ष को बोलते हैं आपने बड़ोदरा का नाम सुना होगा, बड़ोदरा का नाम बटब्रक्ष से पड़ा है, बड़ से पड़ा है, यानि वहाँ इतने बड़ के पेड़ हैं कि उसको बड़ोदरा बोलते हैं, तो ऐसे ही बटब्रक्ष के एक बाग में जाके उन्होंने, जो कपिल वस्तू के प अपनी पुरानी पत्नी क्योंकि अब वो उनकी पत्नी नहीं है बुद्ध की कोई भी पत्नी या कोई भी संबन्ध या कोई भी रिलेशन बुद्ध होने के बाद खतम हो जाते हैं वो सिर्फ बुद्ध के और उपासके और उपासिका के रहते हैं क्योंकि बुद्ध जब सारी चीजों को छोड़ते हैं तब ही बुद्ध बनते हैं तो वो जो पुराने उनके सम्द्ध थे उनके पता के उनके पुत्र के उनके पत्नी के वो और उनके भाई उनके अड़ोसी पड़ोसी वो सब उनसे जाके मिलते हैं वहां जाके उनको धम दे प्रकास उस सब के नाम से बोला जाता है, एक साथ तो यह उस सब नहीं बना, क्योंकि यह हजारों सालों में डवलप होता है, तो उस याद में धीरे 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 यह function बनता, यह festival बनता, चला गया, ऐसा करके उन्होंने प्रकास फलाया, जुसने सारे के सारे, जितने भी अंध को दूर करने की उसको पंचान अमरत बोलते हैं, पंचान अमरत का मतलब है, जो पांच सील है, जो अमरत तत्व है, यानि कि कोई व्यक्ति अगर पांच सील को अपनाता है, या पांच सील की प्रक्टिस करता है, तो वो अमरत तत्व में आते हैं, जिसमें बाद में उसको सं मार का मतलग है जो बुराई है जो दुख है वो उसके पास नहीं आते हैं इसी को पंचांग बोलते हैं यानि कि पांच अंग बोलते हैं अमरततु के यानि जो अमरत है उसका पंचांग बोलते हैं पांच अमरततु के यानि जो अमरत है उसका पंचांग बोलते हैं पांच अमर यानि गौतम ने धम दिया उसका दिवस बोला जाता है। बाद में उनके भाई जो बुगा की लड़के देवदत और जो उनके चचरे भाई थे वो भी आ जाते हैं जो धम में सामिल हो जाते हैं इस पेकार उनका संग लगाता लगाता बढ़ता रहता है और जब वो अगले दिन धम सिकाते हैं तो धम सिकाने वाले दिन को गौतम धम बोलते हैं और उससे एकले दिन लोगों का भै दूर होना सुरू हो जाता है भै का दसन होना सुरू हो जाता है इसलिए उसको भै दूर दस से दिफसो या भै दूर दर सी दिफसो भी बोला जाता है इसलिए यह सारा का सारा फेस्टिबल लगातार चल रहा है छटे दिन लगब फ़त ज़यादा परेशानी आती है परेशानी इसलिए आती है क्योंकि जो विपस्ना साधना करते हैं जो मेडिेशन करते हैं जो बुद्ध़ική टेखनीक अपनाते हैं वो जानते हैं कि पांच में छटे दिन आदमी को आँमिकाए महिला को बहुत ज़्यादा परिशानी महसुस होती है उसको लगता है कि वो किस जंजाल में फस गया और वो इससे मुक्त होना चाहता है बहुत सारे लोग विपसना साधना छोड़के जो कमजोर होते हैं वो भाग भी जाते है इसलिए छटा दिन बहुत important होता है और जो 6 दिन पार कर लेता है फिर वो बाद में लगातार विपसना करता रहता है जो जीवन भर उसके साथ रहती है जीवन भर उसके दुखों को छोड़ती है ये एक repulsion होता है जो छटे दिन खास तोर से जादा होता है क्योंकि सारी बुराईया एक साथ सरीर में हमला करती है और कहती है कि आप विपसना साधना calibration मत करो आप सच्चाई के रास्ते पे मत चलो आप बुराई के रास्ते पे चलो बुराई का रास्ता अچ्छा है बुराई की और अच्छाई की सरीर के अंदर बहुत ज्यादा लडाई होती है और उस लडाई में बहुत ज्यादा सरीर को परेशानी महसूस होती है इसलिए उसको चट भोला गया है चट का जो फेष्टिवल है वो बहुत ज्यादा important है, महिलाओं को उस दिन अर्ध दिया जाता है और जो भग्नमान बुद्ध ने जो खीर खायती उसको खरना बोलते है जो दूद की बनी होती है वो खरना दिया जाता है अर्द का मतलब है कि जो सनलाइट है उसको विपसना साधना करने वाली जो महिला है जो औरते हैं वो सब परिवार के लोग उस सनलाइट को ले ले उससे positive energy आती है और साधना करने में आसानी रहती है यह अर्द का बहुत important और यह festival बुद्ध के छेतर में यानि जहां उनका कारेश छेतर रहा है उसी कारेश छेतर के अंदर यह बनता है और वहीं का festival है बाकी जगे यह धीद्रे फैल रहा है मगर अर्द का मतलब होता है आधा यानि कि आधा बोजन और आधा आपने सनलाइट लेनी है ताकि आपका सरीज स्वस्ते रहे वैसे भी डॉक्टर कहते हैं कि 40% सनलाइट कम से कम बॉड़ी में 40 मिन तक रहनी चाहिए 40 का रूल होता है इस परकार ये सारी के सारी जो स्रीज है वो चलती है अब इसमें अगर एतिहासिक तरीके से आप देखेंगे तो ये जो festival है ये बुद्ध से भी पहले का festival है धान का festival है जब धान घर में आता है और गर्मी की सारी फसल का समापन समार हो है उसके बाद में बुद्ध घर आते हैं तो ये और ज़्यादा बड़ा function हो जाता है क्योंकि वो उसी दिन आते हैं जिस दिन धान का festival है और ये फिर धम पकास उस सब के नाम से भी जान जा जाता है या 84,000 जो पत्थर की किताब है या इस्तूप, या प्याओ, या गौसला, या ध्रमसला, या अस्पताल, या स्कूल, या आराम घर है जितने भी बिल्लिंग हैं, जितने भी समारक चने थे 84,000 पूरे इरान से लेके और बर्मा तक वो इस्थापित किये गए और उनका एक साथ उद्गाटन किया गया आज की डेट में भी बहुत सारी जिकार 84,000 दिये जलाए जाते हैं और उस खुसी में उन प्रिटिक चिन्नों में जो पुराने आराम गिरह या पुराने जिनको आज की डेट में हम ये कह सकते हैं बिहार हैं या जो बहारों के नाम बदल गए हैं जो इमारतें पुरानी हैं वहाँ भी आज की डेट में प्रकास उस सब मनाया जाता है धम प्रकास उस सब के दिये चारव तरफ जलाया जाते हैं इसके लावा जो इस्ट एशिया है उसके कुछ लोगके जो Left hand थे जिनको माहा मुगलन बोलते थे, उनके सिस्य थे और बहुत अच्छे वो जो धम है उसमें बड़े पारंगत थे और धम को बहुत अच्छा पढ़ाते थे अनको बहुत लोगों ने मारके, एक साथ मारके समूमे एक तरसे कैसा, उनके घर में उनकी हत्या करके, उनको मार दिया गया ये भी अमावस की रात का हुआ, और अमावस से एक दिन पहले जो काली 14 आती है, इसमें जो केरल की राजा महा बलि थे, जो बली राजा थे उनकी हत्या का प्रियास किया गया कुछ लोग कहते हैं उनकी हत्या हुई है क्योंकि वो अमावास के दिन फिर बाद में प्रिकट भी हुए है आ भी गये है तो या तो हत्या हुई है या वो हत्या हुई हुई और वो नाकाम रहे और वो आगे ऐसी कठा कानियों में बताए जाता है बाकी राजा बलीबेवी आगहात यानि प्रहार किया गया उस रात में ये निगेटिव बातें दो हैं मगर पॉजिटिव बातें असोक ने जो 84,000 इसकंद चारों में फिलाए और धम को दोबार से ले गया है ये बहुत पॉजिटिव बात रही और धम तब से लेके अब तक एथियासिक रूप में लगातार आगे बढ़ रहा है नेपाल में जो नेवा लोग हैं नेवा लोग वो पुराने लोग हैं जो आज भी पांच दिन का उस्था मनाते हैं और पांच दिन का उस्था क्योंकि कपिल वस्तू नेपाल में पड़ता है इसलिए नेवा लोग वहां के नेटिव लोग हैं जो पांच दिन का उस्था महां मनाते हैं और लगबग उसी तरह से प्रकास को फैलाते हैं जिस तरह से प्राचिन समय में कपिल वस्तु में फैलता था। ये बाते हैं दिपावली की या धम प्रकास उसब की या धम दीप प्रकास उसब की या दीप दान उसब की। दीब दान का मतलब है दीब को देना, दान माने होता है देना, यानि दीब को देना, प्रकास को देना, यानि धम को देना, यानि धम दान धम का दान देना, तो आप कह सकते हैं कि प्रकास उतसब और धम उतसब दान उतसब दोनों बरावर हैं, यानि किसी को प्रकास देना और धमका दान दिया अब आप दिपावली आज के समय में कैसे मनाए और मैं दिपावली पे क्या करता हूँ हमारा परिवार बिजनस परिवार रहा है हमारी एक दुकान एक छोटे सेर में हुआ करती थी और मैं एक्सर कॉलिस करने के बाद मैं दिपाबली पे जब घर जाता था तो साथ दिन तक वो दुकान को खोलता था वो दुकान लगबग बंद रहती थी हमारी सिर्फ पूरे साल में साथ दिन वो दुकान खोलती थी मैं उस पे जो आतिसवाजी क्रैकर्स या पठाके और मौंबती हैं वो उस पे बेचा करता था पूरे साल का क्राया हम साथ दिन में उस दुकान से निकाल लेते थे लोग बहुत ज़्यादा उनमाद में होते हैं इस फेस्टिवल में और बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करने के मूड में होते हैं दरसल जो फेस्टिवल है वो उनको इस तरह से मनोविग्यानिक रोरूप से उनको सलेव या गुलाम बना देता है कि उनके सोचने समझने की सकती लगबग खतम हो जाती है और वो अपना बहुत महनत का कमाया हुआ पैसा बहुत फ्री हास से वो बाजार में लोटाते हैं एक तरह से बहस होती है कि किसने कितने ज़्यादा पटागे लिए किसने कितने ज़्यादा कपड़े लिए किसने कितनी ज़्यादा मिठाई लिए कौन कितना ज़्यादा खर्श करता है लोग उधार लिले के पैसे आते थे और हमें नगद में देके जाते थे साथ दुनों में मैं बारे महिने का क्राया निकाल लिता था और दो साल के अंदर मैंने एक बड़ी एस्कूटर जो लगवग 35,000 का उससे में आता था वो मैंने खरेदा 10,000 के जो पटा के अगर मैं बजार से लेके आता था तो वो लगवग 25 या 30,000 के टोटल बिकते थे मुझे डिल गुने का और दो गुने का फायदा होता था मेरी बहुत छोटी सी आमदनी थी मगर पूरा बजार अगर आप देखेंगे तो पूरे बजार में यही हालत रहती थी कोई नहीं पूर्चता कि कितने की चीज है और कितने की आई और कितने की गई उनमाद ऐसा जवरजस्त होता है ऐसा पागलपन होता है खरिदारी करने का और दिखावा दिख करने का कि लोग अपना मेहनत का पैसा पानी की तरह बहाते हैं और हमारे जैसे जो दुकांदार थे वो इसको कैश करते हैं क्योंकि कही ना कही तो जाएगा इसलिए अगर आप दुकांदार है या आप उस विजनिस में हैं और आपको लगता है कि आप लोगों का पैसा कमा सकते हैं इसको कमाना बोलते हैं कमा सकते हैं जो पैसा वहां लुटने वाला है वो पैसा आप अपने शेर में डाल सकते हैं आपके लिए दिपावली बहुत बड़ी आ है, क्योंकि आपके पास कुछ ना कुछ आ रहा है, और अगर आपका पैसा जा रहा है, आप बिना सोचे समझे, खैदारी कर रहे हैं, अदादुन पैसा खर्च कर रहे हैं, तो फिर दिवाली आपके लिए इतनी ज़्यादा लाब दायक नहीं है, मैं कहूंगा कि नुकसान दायक है, क्योंकि आपका मेहनत का पैसा जा रहा है, दिवाली पे आप अपने आपको संयम में रखें, दिपावली पे जो आपने खरेदना है, वो दिपावली के बाद खरेदें, या दिपावली से बहुत पहले जो कनागत आते है उनमें खैदें तब मार्केट बहुत सस्ता होता है बहुत अच्छा होता है जरुत का सामान खैदें दीपावली की भीड में बिल्कुल ना खैदें क्योंकि दीपावली की भीड में पुराना सामान भी बिखता है जैसे जो बचे हुए पटाके होते थे या बचे हुए मौंबत ही होती थी पिछले साल की मैं पैक करके रखता था और अगले साल में उनको बेशता था और वो अगले साल में ज़्यादा दामों में बिखती थी लोगों को ये पता ही नहीं चलता था कि ये पुराने हैं या ये नए हैं क्योंकि दीपावली के अंदर हमारा जो पड़ोसी है वो ड्राइफूट बेसा था उसका बारिस में लगा हुआ सारा ड्राइफूट जो फंगस लगा हुआ होता था वो चत पर सुकाता था और फिर दिवाली की भीड में सारा बेच दीता था इसलिए जितना भी फंगल लगा हुआ या बारिस में खरा हुआ जितना भी अन्न या जितना भी ड्राइफूट या जितना भी बिस्कूट या जितना भी सामान होता है वो दिपावली की भीड में सारा का सारा बिग जाता है दिपावली में गिफ्ट देने का और बहुत ज़्यादा चलन होता है दिखावी का चलन बहुत ज़्यादा होता है हमारे परिवार में जो हमारे पिताजी थे क्योंकि वो बहुत पहले से इन सब चीज़ों को जानते थे और दादा भी हमारे उन्होंने गिफ्ट का लेने का देने का चलन बंद कर दिया कोई आके हमें गिफ्ट देता है उसका वेलकम है, स्वागत है हम उसको उसी का गिफ्ट खोल के खलाते थे मिफ्टाईयां बहुत बासी होती थी क्योंकि हलवाई बहुत पहले से उनको बना कर रखते थे फिर वहाँ गंदे हातों से उनको लेते थे किसी को गिफ्ट देने से उसकी सिहत भी खराब हो सकती है और उसका मन भी खराब हो सकता है इसलिए पैसा भी खराब होता है इसलिए सारी चीजों को बचाते हुए सिर्फ दिवाली के दिन क्योंकि सब बच्चे मठाई खाते थे तो मेरे पिता जी इमर्तियां लेके आते थे इमर्तियां hand to hand बनती है गरम गरम बनती है ताजा बनती है उनमें हाईजिंग का जो फैक्टर है वो बलकूल क्लियर होता है आपको कहीं भी उसमें खराबी नहीं मिलेगी ये हम एक एक दो-दो इमर्ति खाते थे और बड़े मज़े से रहते थे ताजा सब्जी और ताजा फल खाते थे और खुब पैसा हम दुगान पे कमाते थे पुरा परिवार हमारा पैसा कमाता था दिपावली पैसे कमाने के साब से बहुत अच्छी है अगर आप बिजनस करते हैं या बिजनस करना चायते हैं आप दिपावली पे कोई भी धंदा कर लीजिए आपको उसमें आमदन ही आमदन ही होगी क्योंकि लोग उस दिन आपसे कुछ नहीं पूचते उस समय सब लोग खैदारी को आते हैं भीड बहुत ज़्यादा होती है इसलिए भीड में रेलम पेल होती है सारा माल भिग जाता है पुराना या नया किसी विदाम पे आप बेचिए तो दिवाली खैदारों के लिए बहुत बेकार होती है और जो बेचने वाले दुकंदार हैं उनके लिए बहुत अच्छी होती है धन्यवाद उनके लिए बहुत अच्छी होती है